कोरबा में कोरोना काल में पेट्रोल की कालाबाजारी का मामला सामने आया है। दरअसल 88 रुपए लीटर के पेट्रोल को 150 में किराना व्यवसायी बेच रहे थे। शिकायत पर दो दुकानों पर 10-10 हजार रुपए का जुर्माना प्रशासन ने लगाया है। कोरोना का खतरा शहर से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों तक फैल रहा है। इसके बावजूद किराना दुकान संचालकों की लापरवाही सामने आ रही है। कोरबा तहसील क्षेत्र के ग्राम मदनपुर में दो दुकानदारों द्वारा अवैध रूप से पेट्रोल बेचा जा रहा था। पेट्रोल बेचने का धंधा कई महीनों से जारी है और ग्राहकों को जमकर लूटा जाता है। सूचना पर नायब तहसीलदार मनहरन सिंह राठिया की संयुक्त टीम ने अचानक छापा मारकर 20 लीटर पेट्रोल जब्त किया है। अवैध रूप से पेट्रोल रखकर बेचने वाले लक्ष्मी जनरल स्टोर के संचालक राजेंद्र दत्ता और नैमिस जनरल स्टोर के संचालक श्यामलाल राठिया पर 10-10 हजार रुपए का अर्थदंड लगाया गया है। नायब तहसीलदार राठिया ने बताया कि संयुक्त टीम ने किराना दुकान संचालकों पर अवैध रूप से पेट्रोल बिक्री करने पर कार्रवाई की है। निरीक्षण किया गया तो पता चला कि दोनों दुकान संचालकों द्वारा कोविड-19 गाइडलाइन का पालन न कर अवैध तरीके से लोगों को पेट्रोल 150 रुपए प्रति लीटर में बेचा जा रहा है। अवैध रूप से भंडारित 20 लीटर पेट्रोल भी मिला। इस मौके पर पटवारी अंकित कुमार द्विवेदी, फिरोज आलम, नवरत्न सिंह कंवर भी मौजूद थे। MEDIA4SUPPORT के लिए इमरान के साथ ईश्वर राठिया की रिपोर्ट।